जो मैं इज़राइल की एक सबसे खासियत चीज़ बता रहा हूँ, वो है कि आपके सराउंडिंग में जो-जो चीज़ें हैं, आप उसी को वेपन बना सकते हैं।
जी, जी। ओह!
एग्ज़ाम्पल के तौर पर आप एक छोटा-सा पेन रखे हैं साहब, ये पेन रखे हैं, ये भी जिस समय आपको ज़रूरत पड़ेगा, उस समय एक वेपन का काम करेगा।
जी।
बशर्ते आपको आपके दिमाग में होना चाहिए कि मेरा वेपन ये कब और कैसे मैं इसको इस्तेमाल करूँ।
ओह!
आपको ये बहुत बड़ा वेपन बन जाएगा। आप इसको पकड़िए, आप किसी के नेक पर, अगर कोई अपोनेंट आप पर अटैक करता है तो किसी के नेक पर, किसी के चेस्ट पर, किसी पे स्टमक पर, कहीं भी आप इसको अटैक कर सकते हैं।
जी, जी। पेन से भी अपने आप को
जी सर, आप बहुत ही अच्छा है आपके लिए एक वेपन हो सकता है।
नमस्कार साथियों, सिब्बल फाउंडेशन और तेरा ही तेरा कल्याण सोसाइटी की ओर से अलग-अलग शख्सियत को बुला करके उनके व्यक्तित्व और कृतित्व पर चर्चा करते हुए हम दर्शकों को लाभ देने वाली जानकारी, उनके फ़ायदे की जानकारी, उनके हित की जानकारी देने का प्रयास करते हैं। आज हमारे बीच में paramilitary force के श्री विजयकांत जी शर्मा बातचीत के लिए आए हुए हैं। मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं, उनका अभिवादन करता हूं।
धन्यवाद सर।
और हाँ, विजयकांत जी शर्मा बड़ी चुनौतीपूर्ण जॉब में रहे। सीआरपीएफ में चुने जाने के बाद SPG, NSG ऐसी जगहों पर उन्होंने काम किया और <clears throat> 2010 में वहाँ से अपने दायित्व से मुक्त होकर के वो वापस अपने प्रदेश में आए और जो उन्होंने टेक्निक सीखी है मार्शल आर्ट की, इजराइल से उन्होंने मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ली है, तो वो बच्चियों के आत्मरक्षा के लिए कि अचानक किसी मुसीबत में अगर बच्चे फंस जाए, हमारी बेटियां फंस जाएं, हमारी बहनें फंस जाएं, तो कैसे बच के निकलें, कैसे काउंटर अटैक करें, अपने आप को बचाएं, ये सब चीज़ें वो निःशुल्क यहाँ पर सिखा रहे हैं। ये बड़ा ही स्तुत्य और सराहनीय प्रयास है विजयकांत जी आपका।
धन्यवाद सर।
मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप की नियुक्ति कब हुई और आपने कहाँ-कहाँ कार्य किया, हमारे दर्शकों के लिए आप बताना चाहेंगे।
जी, नमस्कार सभी को। मैं Chhattisgarh से ही बिलोंग करता हूँ और मेरा कांकेर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है।
जी।
मैं 1991 में सीआरपीएफ में ज्वाइन किया। मेरा एक साल का ट्रेनिंग रहा, मैं कलकत्ता में ट्रेनिंग किया।
जी।
उसके बाद मेरी प्रथम नियुक्ति नागालैंड राज्य में हुई और नागालैंड राज्य में उस समय टोटल सात जिला होता था और काफ़ी उस समय विद्रोहियों से नागालैंड प्रभावित था।
जी। अच्छा।
तो उस समय हम लोगों की चुनौती काफ़ी रहती थी और हम लोगों की ज़िम्मेदारी, मैं मोन डिस्ट्रिक्ट में तैनात था और मोन डिस्ट्रिक्ट में हम लोगों को रोड ओपनिंग का कार्य मिलता था।
जी, जी। अच्छा। अच्छा।
रोड ओपनिंग आरओपी के लिए हम लोग निकलते थे, सुबह निकलते थे और शाम रात तक एक पैक लंच लेकर के और उसी में वहाँ का वेदर भी उस समय काफ़ी वैसा रहता था, ख़राब रहता था नागालैंड का।
जी, जी।
तो ये एक Chhattisgarh का एक छोटा-सा अ, लड़का और अचानक इन एनवायरनमेंट में जाना, पहाड़ी इलाकों में और वहाँ की पानी वगैरह, झरने वगैरह के पानी हम लोग पीते थे, तो वो मुझे सूट नहीं करता था।
पहाड़ी इलाकों में।
तो मैं काफ़ी परेशान भी रहता था। घर वाले मुझे कई बार आप बोले कि आप छोड़ दीजिए, लेकिन मैं मेरे अंदर एक जुनून था कि नहीं मैं जब बेल्ट की नौकरी जॉइन कर लिया हूँ, तो मैं इसको आगे पूरा करूँगा।
जी। नियुक्ति के बाद कितने दिनों की ट्रेनिंग होती है और कैसी होती है ट्रेनिंग ज़रा बताना चाहेंगे?
अ, ट्रेनिंग 9 महीने की होती है, उसमें विभिन्न चीज़ों की ट्रेनिंग दी जाती है आपको।
जी। तो बाहर भेजा जाता है कि सेंटर में होती है, कैंप में होती है?
हाँ, उम, सेंटर में भी होती है और आउटडोर भी होती है, दोनों ट्रेनिंग होती है।
अच्छा, जी।
और इसमें वेपन्स का होता है, आपके ड्रिल की होती है, मार्शल आर्ट का होता है, ये सारी चीज़ों को वहाँ पर सिखाया जाता
अच्छा। सभी तरह के वेपन आप लोग को सिखाए जाते हैं?
जी, सभी तरह के वेपन सिखाया जाता है उसमें।
वैसे paramilitary force का काम जो रहता है देश के आंतरिक मामलों में ज़्यादा रहता है सुरक्षा के लिए, आपातकालीन स्थिति के लिए paramilitary force ज़्यादा आती है। तो इसमें वेपन्स क्या बहुत घातक होते हैं कि मीडियम रेंज के कौन-कौन से वेपन आप लोग को ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं?
अ, वेपन आजकल बड़े सोफिस्टिकेटेड आ गए हैं वेपन, बहुत सारे वेपन्स आ गए हैं।
जी, जी।
जैसे हम लोग पहले जब शुरू में जब भर्ती हुए थे, उस समय एसएलआर राइफ़ल्स हुआ करता था, कार्बाइन हुआ था होता था।
अच्छा।
अ, कम रेंज के लिए कार्बाइन होते थे, पिस्टल्स वगैरह होते थे और बोल्ट एक्शन्स राइफ़ल्स उस समय हुआ करता था।
अच्छा, अच्छा।
उसके बाद धीरे-धीरे परिवर्तन होते गया, फिर अभी इंसास राइफ़ल्स आ गए और बहुत सारे और छोटे-छोटे पी-90 आ गया और जर्मन मेड के आ गए, बेल्जियम की, बहुत सारे वेपन्स अभी आ गए हैं।
अच्छा, अच्छा। अच्छा। तो विजय जी वहाँ से आपने नागालैंड के ज़िम्मेदारियों को निभाते हुए फिर आप के बारे में जैसा पता लगा कि आप SPG commando के रूप में रहे।
जी।
ये ये आपने स्पेशल और इसके लिए तैयारी की कि सीधे वहाँ से आपका डेपुटेशन हुआ, इसके बारे में बताना चाहेंगे?
जी, मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ। मैं नागालैंड के बाद हमारी यूनिट आ गई पंजाब में, वहाँ पर सीएम security में था मैंने।
जी। अच्छा।
अ, उस समय बराड़ साहब थे वहाँ पर, उनके सुरक्षा में हमारी कंपनी तैनात थी।
जी, जी।
वहाँ पर एक Rapid Action Force का उस समय गठन हुआ था अ, 1990 में, जो कम्युनल राइट्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए यूएन पैटर्न में इसको बनाया गया था।
जी। जी। जी, जी।
तो मैं वहाँ पर वॉलंटियर मैं अपने कंपनी कमांडर साहब को बोल करके और मैं वहाँ के लिए गया। जब वहाँ गया तो मैं वहाँ एक देखा था कि एक कोई मेरे से पुराने, मेरे से सीनियर थे, वो स्पेशल NSG commando करके आए थे।
अच्छा।
तो कमांडो करके आए थे, वो 1200 लोगों के बीच में एक अकेला था। तो उससे मुझे प्रेरणा मिला, उसका चलने का तरीका ये सब देख करके मुझे लगा कि मैं भी करूँ कुछ, NSG में जाऊँ, SPG में जाऊँ।
अच्छा। NSG में जाना चाह
तो मैंने हमारे वहाँ पर एक हेड क्लर्क साहब थे, उनसे मैंने संपर्क किया, सर कि इसकी प्रक्रिया मुझे बताएँ कि क्या है।
अच्छा। हम्म।
तो बोले कि जब आप रिटर्न में दे दीजिए और जब भी इसका आएगा आपको इंटीमेट कर दिया जाएगा। इत्तेफाक सर उसके मेरे ख्याल से छः महीने या नौ महीने बाद आ, मेरे को NSG के लिए आया, National Security Guard की Commando training के लिए, और मैंने गया और तीन महीने वहाँ Commando training करके पुनः मैं वापस Rapid Action Force में आया।
जी। हम्म।
उसके पश्चात एक SPG का उसी समय डेपुटेशन की डिमांड आई और मैं SPG के लिए वहाँ से नॉमिनेट होकर के यूनिट से मैं गया। वहाँ एग्ज़ाम वगैरह प्रक्रियाएं जो भी थी, फिजिकल, मेडिकल और जितने भी सारे वहाँ की प्रक्रियाएं थी वो पूरी किया। उसके बाद रिजल्ट नहीं आया था, मैं पुनः Rapid Action Force में आ गया। वहाँ आने के एक या डेढ़ महीने बाद मेरा रिजल्ट आया और मैं सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट होने के बाद मैं फिर SPG में गया। SPG में जाने के बाद वहाँ भी तीन महीने का जो NSG से भी ज़्यादा टफ ट्रेनिंग था जी, वो मैंने पूरा करने के बाद फिर मैं SPG में दस वर्ष रहा।
ट्रेनिंग होती है। तो SPG का मूल काम बड़े राजनीतिक हस्तियों की सुरक्षा रहती है कि और कुछ भी काम रहता है?
ए, नहीं सर, SPG सिर्फ और सिर्फ देश के प्रधानमंत्री की ही सुरक्षा करती है, और किसी वीआईपी की सुरक्षा SPG नहीं करती।
अच्छा, और किसी और भी आए?
उसके लिए हमारे Z plus NSG black cat commandos होते हैं, वो करते हैं सर।
उसी ग्रुप में आप थे SPG में?
जी।
तो इसमें NSG वाले ही जाते हैं कि डायरेक्ट SPG हो जाते हैं, ऐसा कुछ?
नहीं, इसमें paramilitary force के SPG के सिलेक्शन में पैरामिलिट्री पैरामिलिट्री के लोग जाते हैं।
तो NSG हाँ। तो पहले NSG में जाते हैं?
उस नहीं, NSG में नहीं जाते, ऐसा कुछ नहीं है।
ऐसा ऐसा कुछ नहीं है।
आ, एस पैरामिलिट्री से जैसे सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, इनसे सेलेक्ट होकर के SPG में सिलेक्शन होता है।
अच्छा अच्छा, जी जी जी। जी जी। तो विजयकांत जी, इसी दौरान आप इजराइल भी गए?
जी, इजराइल के कुछ लोग कुछ लोग हमारे यहाँ भी आकर के इसकी SPG में ट्रेनिंग दिए थे।
और उस हाँ हाँ, कुछ लोग। तो आप भी गए थे वहाँ?
जी।
तो वहाँ ऐसे क्या टेक्निक नहीं लगी आपको भारत से सुरक्षा के मामले में, जो आपने मार्शल आर्ट की चर्चा की कि ट्रेनिंग आपने ली है, वो क्या खासियत है उसकी?
जी। साहब, मार्शल आर्ट कई किस्म की होती हैं।
जी।
हमारे भी देश में इंडियन मार्शल आर्ट में कई चीज़ें होती है, जूडो, कराटे, ताइक्वांडो, कुंग फू, बहुत सारे हैं इनकी प्रक्रियाएं।
जी जी। जी जी जी। हम्म।
अ, कई चीज़ें ऐसा है, लेकिन उनके पास जो मैं इजराइल की एक सबसे खासियत चीज़ बता रहा हूँ वो है कि आपके सराउंडिंग में जो-जो चीज़ें हैं आप उसी को वेपन बना सकते हैं।
जी जी। ओह!
एग्ज़ाम्पल के तौर पर आप एक छोटा-सा पेन रखे हैं साहब, ये एक पेन रखे हैं, ये भी जिस समय आपको ज़रूरत पड़ेगा उस समय एक वेपन का काम करेगा।
जी।
बशर्ते आपको आपके दिमाग में होना चाहिए कि मेरा वेपन ये कब और कैसे मैं इसको इस्तेमाल करूँ।
ओह!
आपको ये बहुत बड़ा वेपन बन जाएगा। आप इसको पकड़िए, आप किसी के नेक पर, अगर कोई अपोनेंट आप पर अटैक करता है तो किसी के नेक पर, किसी के चेस्ट पर, किसी पे स्टमक पर, कहीं भी आप इसको अटैक कर सकते हैं।
जी, जी। पेन से भी अपने आप को
जी सर, आप बहुत ही अच्छा ये आपके लिए एक वेपन हो सकता है।
इसके अलावा और भी क्या चीज़ जैसे हम
और भी आपके आसपास जैसे आप अ, सभी लोगों के पास चाबियाँ रहता है, की रस की रहता है।
हाँ, व्हीकल की की रहती है।
जी, व्हीकल्स की की वगैरह है, जैसे इस तरह से की है, आप इसको भी एक वेपन बना सकते हैं साहब।
जी। हाँ, हाँ।
इसको आप पकड़ें ठीक से, पकड़ने का थोड़ी-सी टेक्निक आपको पता होनी चाहिए।
अच्छा।
इस ढंग से इसको पकड़ें, आप किसी के स्टमक में वो कर सकते हैं। अगर अगर आप के अंदर जान जाने की ये संभावना है, उस कंडीशन में आप इसको भी वेपन बना सकते हैं।
संभावना
मेटल्स के जितने वाटर बॉटल्स वगैरह आते हैं, आप उस वाटर बॉटल का इस्तेमाल कर सकते हो।
जी, जी।
जैसे लड़कियाँ हैं, वो अपनी बैंगल्स आजकल हार्ड मेटल्स के बैंगल्स वगैरह आता है।
जी, जी, जी।
तो इन सब चीज़ों को लेकिन इन सब चीज़ों के लिए आपको मेंटली प्रिपेयर्ड रहना, जागरूक होना बहुत ज़रूरी है कि मेरे आस-पास मेरे के चीज़ें हैं, उसको कब, कैसे और कहाँ इस्तेमाल करना है।
जो भी चीज़ें हैं। आपातकालीन स्थिति में उससे बचा जा सकता है।
जी, बचा जा सकता।
बच्चियों के लिए बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है साहब।
वो जनरली छेड़खानी की शिकार होती हैं, घिर जाती हैं, तो आप इस तरह की ट्रेनिंग यहाँ पर बच्चियों को दे रहे हैं, ऐसा हमें सूचना मिली थी, जानकारी मिली थी, तो क्या बच्चियाँ इसका लाभ ले रही हैं सर?
जी। जी, मुझे बहुत गर्व होता है सर। मैं इतवार को, संडे को मैं फ्री रहता हूँ, तो मैं कोशिश करता हूँ और मैं सारे ग्रुपों में भी मैं डालता हूँ कि आप 10-5 बच्चे जितने भी हैं, 20-25 आप इकट्ठा कीजिए, मैं आकर के उनको सबको ट्रेनिंग दूँगा।
जी, बहुत बढ़िया।
और मैंने अपने अ, सरयूपारी ब्राह्मण समाज में अभी पिछले कुछ दिनों पहले 300 से के करीब बच्ची यहाँ आई थी, मैं उनको भी सभी दिया हूँ। अ, बेसिक उनको दिया हूँ और एडवांस अभी उन लोगों को देना बाकी है। तो मैं चाहता हूँ कि इन सब चीज़ों का हमारे देश में, हमारे राज्य Chhattisgarh में, रायपुर में सभी लोग इन सब चीज़ों से की जानकारी लें।
आमतौर पर बच्चियों को ही इसकी ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि आजकल वो देर रात तक काम करने जाती हैं, बहनें हमारी कभी रात को लौटती हैं और कभी अराजक माहौल रहता है तो घिर जाती हैं।
जी।
तो विजय सर, आपसे सीखने के लिए किस तरह संपर्क किया जा सकता है? या आप शिविर लगाते हैं या कोई सेंटर चलाते हैं या बुलाते हैं उनको, कैसा उसकी क्या व्यवस्था करते हैं बच्चियों को सिखाने के लिए?
जी, मैं सेंटर वगैरह कोई नहीं चलाता सर और मैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट ये चीज़ों को मैं बताता हूँ, इसका मैं कोई चार्ज नहीं लेता। जब भी, जहाँ भी, जिस समाज में जहाँ भी ज़रूरत पड़ता है, मुझे कॉल करते हैं और मैं वहाँ जाकर के मैं यहाँ तक कि मैं जहाँ अभी जॉब कर रहा हूँ प्राइवेट, उससे एक दिन छुट्टी लेकर के और ये काम को मैं करवाता हूँ सर।
अच्छा, वो शिविर लगा के समाज में जा कर के, जैसे सरयू पारी ब्राह्मण समाज में आप गए थे, तो इसमें बच्चियाँ बड़े उत्साह से भाग लेती हैं।
जी। हाँ।
कितने समय, कितने दिन का रहता है आपका कोर्स सिखाने का?
ये कोर्स बेसिक चीज़ों को बताने के लिए साहब कम से कम मुझे 2 घंटे का समय चाहिए।
एक दिन दो घंटे में पर्याप्त रूप से,
एक ये पर्याप्त रूप से बेसिक चीज़ों के बारे में जानकारी उन्हें हो जाता है। एडवांस सीखने के लिए फिर उनको 1-2 दिन का और समय लेना पड़ता है।
मतलब दो से तीन दिन में एक बच्ची जो है इतना सीख जाती है कि अपनी बचाव कर सके।
जी, आराम से ट्रेंड हो सकते अपना बचाव कर सकते हैं, उनको अपने सराउंडिंग के बारे में जान जी, देखो सबसे बड़ी हमारे समाज में बच्चियाँ, महिलाओं का एक सबसे बड़ा डर ये हो जाता है कि वो अपने आप सरेंडर कर देती हैं, अपने आप को कमज़ोर महसूस करती हैं, जबकि ऐसा नहीं साहब।
किसी भी मुसीबत में, सराउंडिंग में। जी जी।
महिलाएँ हम लोगों से ज़्यादा ताकतवर हैं और हर चीज़ों में आप देखिए जो इतनी बड़ी प्रसव पीड़ा को जो झेल लेती हैं, उनसे ज़्यादा ताकतवर इस दुनिया में और कोई नहीं है।
जी जी जी।
लेकिन उन बस जब कोई ऐसी परिस्थितियाँ बन जाती है, तो वो लोग थोड़ी-सी नर्वस हो जाती हैं, सोचती हैं कि हम तो महिला हैं, हम कैसे लड़ेंगे?
तो नर्वस हो जाती हैं। हम्म।
ये दिमाग उनसे वो लोग अगर अपने दिमाग से निकाल लें, तो आधी घटनाएँ ऐसी रुक जाएगी।
विजय जी, जैसे एक जानकारी और मिली थी कि जो ट्रेनिंग आप देते हैं, उस ट्रेनिंग में आप निःशुल्क रूप से सेवाएं दे रहे हैं, तो क्या बाहर भी आप जाते हैं कि कभी रायपुर में ही कर रहे हैं ये वाला कार्य जो है सिखाने का? बाहर भी जाते हैं या सिर्फ यहीं बुलाए जाने पर अगर?
हाँ, मैं बाहर भी जाता हूँ सर। अभी बीच में हम लोग बॉम्बे गए थे और 1-2 जगह हम लोगों को पूना गया था। 2-4 जगह मैं जाता हूँ जहाँ पर ये बड़े बजाज ग्रुप्स वगैरह हुआ और पु वहाँ बॉम्बे में भी गए थे। जो कई जो ग्रुप्स हैं तो हम लोगों के अ, जो एक्सपीजी से SPG से जो आए हुए हैं उन हम लोगों का सबका एक ग्रुप है और हमारे एक अच्छे ऑफिसर्स हैं जो मनमोहन सिंह साहब के डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब के उसमें रहे हैं, सीपीटी में रहे हैं और मिस्टर प्रमोद भारती, वो एक बड़ा एक संस्था चलाते हैं।
अच्छा। जी। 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 अच्छा। जी। जी। जी, जी। अच्छा।
तो वो मुझे हमेशा कॉल करते रहते हैं कि बोला आ जाइए सर वहाँ जाना है वहाँ, तो हम लोग उनसे संपर्क करके जाते हैं सब।
स्वास्थ्य के मामले में आप लोगों का <clears throat> अनुभव बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि ट्रेनिंग के दौरान और रहन-सहन में आप बड़े डिसिप्लिन होते हैं और बहुत अच्छी आपकी हेल्थ विज़न, हेल्थ साइड से विज़न आपका बहुत अच्छा रहता है।
जी।
एक युवाओं को, युवतियों को स्वस्थ रहने के लिए आज के समय में जबकि बहुत ज़्यादा वातावरण व्यस्त हो गया है, प्रदूषित भी हो गया है, तो क्या आप ऐसा बताना चाहेंगे कि वो अपने आप को कैसे फिट रखें, मेंटल भी और फिजिकल भी?
सिंपल सा सर, स्वस्थ रहने के लिए सिर्फ एक शब्द है, सबसे पहले आप सुबह उठ जाइए।
जी।
अगर आप सुबह उठ गए तो सारा काम आप कर सकते हैं।
अच्छा।
सुबह नहीं उठना ही सबसे बड़ी हमारे लोगों की समस्या है।
देर रात तक जागना और सुबह देर से, हाँ, देर से उठना।
देर रात तक जगना और सुबह लेट तक उठना। जो व्यक्ति अगर आज के डेट में भी 4 बजे या 5 बजे जो बिस्तर छोड़ देता है साहब, वो नेचुरल है, वो कहीं न कहीं जाएगा और कुछ न कुछ हल्का-फुल्का व्यायाम करेगा, वॉकिंग करेगा, रनिंग करेगा, वो अपने आप ही स्वस्थ रहेगा।
जी, जी।
सबसे पहले बिस्तर छोड़ना ज़रूरी है।
ये बहुत अच्छी बात आपने कही कि सुबह जल्दी उठना ही स्वास्थ्य की सबसे बड़ी मतलब जीत है, अपने स्वास्थ्य पर का वो एक चीज़ और विजय जी कि ये जो ट्रेनिंग का दौर था आपका और जॉब का दौर था, आपने बड़े विशिष्ट व्यक्ति मतलब प्रधानमंत्री जी की सुरक्षा चक्र में आप थे, तो ऐसा कोई अनुभव है आपका जो चुनौतीपूर्ण रहा हो वहाँ पे, या उस दौर का कोई ऐसी बात जो सार्वजनिक की जा सकती हो, ऐसे गुप्त बातें तो?
जी। जी। जी अ, रहता है सर, काफ़ी चुनौती रहता है, काफ़ी हम लोग उसमें रहते हैं। जब बहुत ज़्यादा क्राउड्स वगैरह, पब्लिक मीटिंग्स वगैरह होता रहता है और उसमें वीआईपी को जब प्रोटेक्ट करते रहते हैं, तो जब तक सेफ जगह तक नहीं पहुँच जाते, तब तक एक तनाव बना रहता है और उसमें काफ़ी ब बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी रहती है। तो ये चीज़ तो ज़रूर रहता है सर कि अनजान जगह पर जाते हैं और उन जगहों के बारे में बहुत ज़्यादा वाकिफ़ नहीं रहते, दूसरे से इनपुट मिला रहता है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर सेवन सेंस को पूरा इस्तेमाल करके वहाँ पर काम किया जाता है। तो उस दौरान तो चुनौती रहती है सर।
आप Rapid Action Force में भी थे, इनका काम दंगों दंगाइयों को दूर करना, बचाना भी रहता है, भीड़ में जाकर भीड़ कंट्रोल करना।
जी। जी सर। जी सर।
अक्सर धार्मिक <clears throat> जगहों पर आजकल भगदड़ हो जाती है विजय जी, अचानक दर्शनार्थियों की भीड़ बढ़ जाती है या कहीं मेले बाजार में बहुत भीड़ हो जाती है।
जी।
ऐसी अवस्था में बचाव के कुछ टेक्निक्स हैं क्या जो लोग बच के निकल जाए, ऐसे मुश्किल में ना फंसे, जान जोखिम में ना जाए, भीड़ वाले वातावरण से बचाने का कोई आपको ऐसा जो बताना चाहें आप?
जी, सबसे पहले तो कोशिश ये करें साहब कि भीड़ से ना हर व्यक्ति कोशिश ये करें कि भीड़ से आप दूर रहें।
दूर रहें।
भीड़ एक ऐसा चीज़ है, मॉब जिसको बोलते हैं, उसकी कोई जाति नहीं होती, उसकी कोई धर्म नहीं होती, कोई दिमाग नहीं होता।
कोई दिमाग नहीं होता,
मॉब में अगर एक व्यक्ति भी आपको अफ रूमर फैला देगा, अफ़वाह फैला देगा, वो बहुत बड़ा ये हो जाता है।
बहुत बड़ा कांड हो जाता है।
तो कोशिश ये करें कि अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी जाएँ, अन्यथा कोशिश करें कि जहाँ भीड़-भाड़ का इलाका है, वहाँ पर ना जाएँ। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है साहब, आप घर बैठे हर चीज़ों का आप आनंद ले सकते हैं, घर में ले सकते हैं।
जी जी जी।
और ख़ास करके बच्चे, महिला, इन बूढ़े-बुज़ुर्ग हैं, इनको तो ऐसे जगहों पर कोशिश करना चाहिए कि घर के मेंबर उनको ना भेजें।
न जाए।
अ, स्वयं अगर आप सक्षम हैं, हम किसी चीज़ को अच्छे से आप कर सकते हैं, भीड़ को नियंत्रित करने का आपको थोड़ी बहुत टेक्निक है, आप भीड़ में कैसे निकल सकते हैं, आपको अनुभव है, तो आप जाएँ।
जी।
नहीं तो कोशिश करें कि बच्चे, महिलाओं और बुज़ुर्गों को ऐसे जगहों पर ना जाने।
बहुत ही अच्छी जानकारियाँ आपसे मिली हैं और <clears throat> हम उम्मीद करते हैं कि हमारे इस चैनल के माध्यम से बहुत सी बच्चियाँ अगर सीखना चाहें आत्मरक्षा के गुण, तो विजयकांत जी उनको निःशुल्क सेवाएं अपनी देंगे। मैं इसके करियर के लिए, जैसा कि NSG, SPG या paramilitary force या सीआरपीएफ में जाने के लिए Chhattisgarh के युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, वो कैसी तैयारी करें कि वहाँ सेलेक्ट हों, वहाँ जा सकें?
सबसे पहले तो साहब आपको दोनों चीज़ों के लिए किसी भी आपके फ़ोर्स में आप आपका सेलेक्ट होता है तो <clears throat> आप सिर्फ़ ये सोच कर के ना जाएँ कि मैं मेरे को तो गवर्नमेंट की नौकरी अब लग गई, मैं सीआरपीएफ या बीएसएफ या इसी में मैं अब संतुष्ट हूँ करके।
हम्म, जी, जी, जी।
उसके आगे भी बहुत सारे स्कोप हैं, उन सब चीज़ों को आपको जानकारी लेना पड़ेगा।
जी, जी।
आप हमेशा फ़िज़िकल फ़िटनेस अपना खुद का रखना पड़ेगा। कई ऐसा है मैं देखता हूँ जो चाहते हैं कि अरे नहीं, अब तो आ गए हैं हम, चलता रहेगा। ये भावना रहेगा साहब तो आप कभी भी बड़े जो ख़ास करके एलीट ऑर्गेनाइज़ेशंस हैं, उन जगहों पर आपका चयन नहीं हो पाएगा।
नहीं हो पाया।
तो आपको अपने मेंटली और फ़िज़िकली दोनों चीज़ों को आपको अच्छा स्ट्रॉन्ग रखना पड़ेगा।
इतने कठिन और दबावपूर्ण काम आप करते हैं सुरक्षा का, और इसमें बहुत ही चुनौतियाँ भी रहती है, तो तनाव भी रहता है। तो आप कैसे अपने आप को तनाव मुक्त करते हैं? प्रेरणा आपको कहाँ से मिलती है? क्या योग करते हैं, ध्यान करते हैं? कुछ ऐसी प्रक्रिया बताएँ कि ऐसे दबाव से आप कैसे निकल पाते हैं?
जी, मैं मेरी एक आदत है साहब कि मैं सुबह बहुत जल्दी उठ जाता हूँ 5 बजे, जहाँ कहीं भी जहाँ भी रहा हूँ मैं, ये मेरी आदत मैं सीआरपीएफ को धन्यवाद दूँगा, <laughs> वहाँ से ही मेरी आदत बनी है। अ, जी, जी सिखाते हैं सर और मैं आपको बता दूँ मैंने अ, Morarji Desai National Institute of Yoga जो दिल्ली में है, जो देश का मात्र एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है योगा का, मैं वहाँ पर 3 महीने योगा का ट्रेनर का मैंने अ, ट्रेनिंग लिया और मैं SPG में खुद मैं ट्रेनर था एक और मैं वहाँ पर योगा का भी क्लास सिखाता था और यहाँ भी मैं कुछ योगा करता हूँ घर में, यही सब चीज़ें मुझे काम आता है और जैसी मैं अपनी ड्यूटी से ऑफ होता हूँ, उसके बाद मेरा ध्यान अपने घर, परिवार, बच्चे, मैं ध्य उधर ध्यान नहीं देता, फिर मैं अपने घर, परिवार और बच्चों की तरफ ध्यान देता हूँ और वहाँ का मज़ा लेता हूँ मैं।
वहाँ योग और ध्यान सिखाते हैं क्या? जी, जी। जी, जी। अच्छा। उन उलझनों को भूल जाते हैं आप और ध्यान करते हैं और योग करते हैं, उससे आपको मेंटल रिलैक्स बहुत मिलता है।
जी। बहुत मिलता है।
हर व्यक्ति को ये चीज़ नियमित करना चाहिए, सुबह जल्दी उठना और थोड़ा सा योग और ध्यान करना चाहिए।
ज़रूर सर। जी।
तो ये थी विजयकांत जी शर्मा, जिन्होंने हमें बहुत अच्छी जानकारियाँ दी और एक अद्भुत प्रयास जो कर रहे हैं कि बच्चियों को आत्मरक्षा के गुण सिखा रहे हैं Israeli martial art की तकनीक से। हम आशा करते हैं कि उनके इस हमारे इस वार्तालाप से आपको लाभ हुआ होगा और विजयकांत जी से मिलने के लिए आपका स्वागत है। आप आएँ, उनसे मिलें और कुछ और जानकारियाँ ले सकते हैं। आज आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत आभार और प्यारे दर्शकों आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर और दर्शकों को भी मेरा बहुत-बहुत धन्यवाद।